Hey everyone, welcome back to my channel. तो आज हम लोग बनाएंगे हेड से जो फ़िश का हेड रहता है तो उसी से हम लोग आज एक राइस बनाएंगे, वो भी बहुत ही टेस्टी और यम्मी होने वाला है। तो हमने फ़िश का जो हेड है उसमें थोड़ा सा हल्दी और नमक लगा के रख दिए हैं दस मिनट के लिए। और अभी मैंने मस्टर्ड ऑयल यूज़ किया है। मस्टर्ड ऑयल में अच्छे तरीके से फ़िश का जो हेड है उसको पूरा ब्राउन करना है। साइड साइड आपको चेंज करना है बीच बीच में और चारों ओर से आपको अच्छे तरीके से फ्राई करना है जब तक वो ब्राउन ना हो जाए। आप इसमें प्रॉन ऐड कर सकते हो। प्रॉन का फ्लेवर बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है और बहुत ही टेस्टी होता है। तो यहाँ पे मैंने बिरयानी राइस ले लिया, आप कोई भी बासमती राइस ले सकते हैं। तो हैदराबाद में बिरयानी राइस बहुत ईजीली मिल जाता है, बहुत ही अच्छा होता है। तो मैंने बिरयानी राइस लिया है। और देखिए आप फ़िश को मैं कि कैसे कैसे फ्राई कर रही हूँ, चारों ओर से मैं फ्राई कर रही हूँ छोटे छोटे पीसेस करके, क्योंकि इसका जो अंदर से भी अच्छे तरीके से कुक हो जाए। जब तक फ़िश फ्राई होगा, फ़िश का हेड जब तक फ्राई होगा, उसी टाइम में हम लोग राइस को भिगो के रख देंगे दो या तीन बार वॉश करके। फिर हम लोग वाटर से इसको अच्छे तरीके से भिगो के रख देंगे थर्टी मिनट्स के लिए। बिरयानी राइस को अगर थर्टी मिनट्स के लिए भिगो के रख देंगे तो ये राइस बहुत खिले खिले होते हैं। तो अभी आप देख सकते हो पूरा फ़िश जो है वो मैं छोटे छोटे पीसेस में मैंने तोड़ लिया है और फिर इसको पूरा ब्राउन हो चुका है। अभी मैं इसको निकाल लूँगी। मैं निकाल लिया है फ़िश को। सेम पैन में मैंने बेली ऐड किया है थोड़ा सा थोड़ा सा मैं दालचीनी ऐड कर रही हूँ इसमें, एक स्टार अनीस और बिरयानी फ्लावर, छोटा सा एक बिरयानी फ्लावर का पीस। ये सब आपको दो मिनट तक अच्छे तरीके से भूनना है। थोड़ा सा लौंग ऐड कर दीजिए, ये किया दो पीस। और पतले पतले स्लाइसेस में आपको प्याज को काटना है और अच्छे तरीके से प्याज को भूनना है जब तक ब्राउन ना हो ऑनियन। आपको एक ही मीडियम साइज़ का ऑनियन लेना है। अभी मैंने थोड़ा सा हल्दी ऐड कर दिया और दो या तीन आप ग्रीन चिली को ऐड कर दीजिए। ग्रीन चिली ऑनियन सब अच्छे तरीके से ब्राउन होने के बाद आप थोड़ा सा किशमिश ऐड कर देना इसमें। और फिर हम लोग ऐड कर रहे हैं जिंजर। जिंजर फिर हम लोग इसमें जिंजर ऐड करने से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और मैंने अभी किशमिश ऐड कर दिया इसको। फिर हम लोग सबको भूनेंगे, जैसे ब्राउन हो चुका हम लोग राइस को अभी इसमें डाल देंगे। राइस को कम से कम आपको दो से तीन मिनट तक भूनना है नमक डाल के। अभी मैं नमक डाल चुकी हूँ इसमें। फिर इसको अच्छे तरीके से हम लोग भून लेंगे। राइस को दो से तीन मिनट तक भूनना है। आप देख सकते हो कलर चेंज हो चुका है। अभी हम लोगों को गर्म पानी ऐड ऑन करना है इसमें। हमेशा मैं बोलती हूँ बॉइलिंग वाटर ही ऐड करना। आप मेजरमेंट करके ऐड कर दीजिए गर्म पानी। अगर दो कप वाटर ले, दो कप राइस लेते हो तो आपको चार कप पानी चाहिए। तो हम लोग ने राइस ऐड कर दिया और ये थोड़ा सा मीठा रहता है नॉर्मली, तो हम लोग इसमें थोड़ा सा एक पिंच चीनी डालेंगे, एकदम छोटा सा पिंच।
उतना ही डालना है, क्योंकि मुझे उतना ये मीठा पसंद नहीं है। अगर आपको पसंद है आप मीठा डाल सकते हो, क्योंकि और फिर आप नमक चेक कर लेना। नमक वगैरह चेक करके थोड़ा सा आप चिल्ली पाउडर ऐड कर सकते हो। और फिर जितना भी फ़िश का हेड है वो हम लोग ऐड ऑन कर देंगे इसमें। अच्छे तरीके से ऐड करके हम लोग इसको कवर करके कुक करेंगे। आप बीच में एक बार चेक कर लेना, मैं उठा के एक बार ढक्कन को चेक कर लूँगी क्योंकि नीचे ना लगे। आप देख सकते हो आराम से कुकिंग हो रहा है। और फिर मैं एक बार नीचे से एक बार चेक कर लूँगी और लगे ना करके, और फिर हम लोग कवर कर देंगे। कम से कम पंद्रह मिनट के लिए ये कवर रहेगा और आप देखोगे पूरा राइस खिला खिला रहता है। बीच में मैं भूल गई थी, इसमें आलू डालते हैं और ग्रीन पी डालते हैं। तो मैंने साइड में आलू को फ्राई करने रख दिया और मेरे पास ग्रीन पी नहीं था तो मैं इसमें कॉर्न ऐड कर रही हूँ। राइस बन चुका है और यहाँ पे मैं थोड़ा सा कॉर्न ऐड कर रही हूँ आलू में। एक साथ में आप डाल सकते हो फ्राई करके, पहले ही फ़िश जब ऐड करते हैं हम लोग फ़िश का हेड तभी आप डाल सकते हो। तो मैं भूल चुकी थी इस, मैं भूल चुकी थी तो मैं इसलिए अभी ऐड कर रही हूँ इसको। अच्छे तरीके से मैं भून लिया इसको। फिर राइस तो बन के रेडी हो चुका है, मैं इसमें ऐड कर दूँगी। कॉर्न और पोटैटो को ऐड करने के बाद अभी हम लोग इसमें घी ऐड कर देंगे। घी मेन इंग्रेडिएंट्स है और थोड़ा सा गरम मसाला आप ऐड कर दीजिए और अच्छे तरीके हम लोग मिक्स कर देंगे इसको। फिर हम इसको कवर करके कम से कम पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। पाँच मिनट के बाद ढक्कन लगा के आपको छोड़ना है पाँच मिनट के लिए, क्योंकि हम लोग ने पहले पोटैटो और कॉर्न को नहीं ऐड ऑन किया था, इसलिए आप थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स को अच्छे तरीके से घी में भून के इसमें ऐड कर सकते हैं। ये जो डिश है बहुत ही टेस्टी होता है खाने में और प्रॉन के साथ बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। जितना भी आपका फ़िश रह जाता है बाद में लास्ट डे में, ये ये डिश आप बना सकते हो घर पे। आप ज़रूर ट्राई करना ये डिश और मुझे कमेंट करके बताना। फिर से मिलते हैं और एक रेसिपी के साथ। Bye bye.